भारतीय Cricket टीम इन दिनों न्यूजीलैंड के दौरे पर है, जहां दोनों ही टीमों के बीच सीमित ओवरों की सीरीज के खत्म होने के बाद शुक्रवार को दो मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट मैच वेलिंगटन में शुरू हुआ। इस मैच की पहली पारी में भारतीय टीम की शुरुआत कुछ खास नहीं रही। वेलिंगटन के बेसिन रिजर्व के ग्रीन टॉप पिच पर पहले दिन टॉस हारने के बाद भारतीय टीम बल्लेबाजी करने उतरी। भारत की काफी खराब शुरुआत रही और पहले दिन लंच के बाद तक ही पहले पांच विकेट एक सौ एक रनों पर गंवा दिए थे। पहले दिन पांच विकेट एक सौ एक रनों के स्कोर पर आउट होने के बाद जैसे तैसे Ajinkya Rahane और Rishabh Pant ने कुछ ओवर संघर्ष कर स्कोर को एक सौ बाईस रन तक पहुंचाया। तभी बारिश ने खेल बिगाड़ा और दिन के खेल को खत्म करना पड़ा। भारतीय टीम को Rishabh Pant और Ajinkya Rahane से कुछ उम्मीदें थी कि वो टीम को कम से कम दो सौ से आगे लेकर जाए। इसी उम्मीद के साथ दूसरे दिन रहाणे और पंत की जोड़ी फिर से खेलने उतरी। इन दोनों बल्लेबाजों ने अभी तक स्कोर में सिर्फ दस रन ही जोड़े थे और एक बड़ी गलती कर दी। Rishabh Pant धीरे धीरे पिच पर सेट होते जा रहे थे कि रहाणे के साथ उन्होंने एक बड़ी गलती कर दी। भारतीय टीम की पहली पारी के उनसठवें ओवर की दूसरी गेंद पर रहाणे और पंत के बीच रन लेने में गफलत हो गई और पंत को इसकी कीमत अपने विकेट के रूप में चुकानी पड़ी। इस गेंद को Ajinkya Rahane ने धीरे से पॉइंट की दिशा में खेला, जहां से एक रन आसानी से लिया जा सकता था, लेकिन दूसरे छोर से Rishabh Pant बहुत ही लापरवाही भरे अंदाज में भागे। पहले तो दोनों ही बल्लेबाजों के बीच हाँ ना हुई, जिसके बाद पंत दौड़ पड़े। पहले रुकने के बाद भागे Rishabh Pant. जब तक बल्लेबाजी छोर पर पहुंचते तब तक पॉइंट से उन्हें एजाज पटेल ने सीधे थ्रो से रन आउट कर दिया। पंत देखते ही देखते रन आउट हो गए। तो वहीं आखिर में उन्होंने Ajinkya Rahane की तरफ देख नाराजगी जाहिर की, लेकिन पंत को खुद की लापरवाही से विकेट गंवाना पड़ा था। दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। India Trending News की रिपोर्ट। सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Cricket जगत से जुड़ी अन्य खबरों के लिए।